साधक महामाया मिश्रा की तरफ से आप सबको नमन, ओम काली। तो आज मैं आ गई हूँ और एक नए वीडियो के साथ कि ज्योतिष के माध्यम से आप अपने इष्ट देव को कैसे पहचान सकते हैं और उनकी आराधना कर सकते हैं। मैंने इस पर एक शॉर्ट बनाया था जो कि काफ़ियों को पसंद आया था और मुझे बहुत रिक्वेस्ट आया था टेलीग्राम में भी और यहाँ यूट्यूब में भी कमेंट सेक्शन में। तो मैंने सोचा जल्दी जल्दी अब इसके ऊपर बनाती हूँ, ठीक है। तो अब मैं शुरू करती हूँ बोलना। मैं इस चीज़ का एकदम अच्छे से ध्यान रखूँगी कि आ, मैं ये मान के चलूँगी कि आप जितने भी व्यूअर्स हैं आपको ज्योतिष का कोई ज्ञान नहीं है, तो एकदम मैं एक एक चीज़ बताऊंगी, तो इसकी वजह से वीडियो थोड़ा लंबा जा सकता है। आप कॉपी और पेन साथ में लेके बैठिएगा, वरना काफ़ी आप कंफ्यूज्ड हो जाओगे, ठीक है। आपको पहले क्या करना है, थोड़ा एस्ट्रोसेज ऐप डाउनलोड कर लो। वहाँ पर अपना बर्थ डिटेल्स पहले डालो, date of birth, time of birth, place of birth, अपना नाम डालो, जेंडर डालो, आपका कुंडली निकल आएगा, ठीक है। नक्षत्र भी निकल आएगा, आपका जो ग्रह है कौन से नक्षत्र में है, कौन से पद में, सारे डिटेल्स आपके उसमें आ जाएंगे, ठीक है। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप चाहो तो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो या फिर आप डायरेक्टली प्ले स्टोर से भी निकाल सकते हो। ऐप का नाम है एस्ट्रोसेज, ओके। तो मुख्यतः क्या-क्या चीज़ है जो आपको देखना है, पहले मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ, ठीक है। पहला चीज़ आपको जो देखना है वो ये है कि आपका लग्न नक्षत्र क्या है। तो वो आप कॉपी में पहले नोट कर लीजिए कि मेरा लग्न नक्षत्र ये है। जैसे कि मेरा लग्न नक्षत्र मूल है, ठीक है, तो वो आप साइड में लिख लीजिए कि लग्न नक्षत्र मूल, ठीक है। दूसरा, आपका जन्म नक्षत्र क्या है, मतलब चंद्रमा कौन से नक्षत्र में था। जैसे कि मेरा है उत्तरा भद्रपदा में, तो आपका जिस नक्षत्र में होगा वो आप लिख डालिए, ठीक है। ये सब आपको अपने एस्ट्रोसेज ऐप से आसानी से मिल जाएगा। फिर तीसरा है अपना भृगु बिंदु पता कीजिए। भृगु बिंदु आपको एस्ट्रोसेज ऐप से नहीं मिलेगा, वो आप गूगल कर लीजिएगा कैसे भृगु बिंदु निकालते हैं, आप आसानी से निकाल लोगे। भृगु बिंदु बेसिकली होता है राहु और चंद्रमा, इन दोनों के बीच में जो डिग्री है, ठीक है, उसका मध्य भाग जो होता है वही आपका भृगु बिंदु होता है और वो अपना डेस्टिनी जानने के लिए बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। फिर जानना है कि आपके पंचम भाव जो है वो कौन से राशि में स्थित है और वो उसका राशि का जो स्वामी है वो कौन से नक्षत्र में स्थित है। उसके बाद जानना है कि आपका जो पंचम भाव का जो स्वामी है वो नवांश में कहाँ पर है। और अगर आप तंत्र से जुड़े हुए हो तो आपका ये जानना भी ज़रूरी है कि आपका जो अष्टम भाव है वो क्या है और उसका स्वामी कहाँ पर है। तो ये मुख्यतः मैंने छः बिंदु आपको बताए हैं, ये आपको पहले अपने कॉपी में नोट कर लेना है। फिर आपको देखना है कि ये जो भी अपने नक्षत्र लिखे हैं, ठीक है, और जो भी ग्रह लिखे हैं, जो जो पॉइंट मैंने बोला है उसके हिसाब से, तो उनमें प्रधानता किनकी है, मीन्स राज रजस की ज़्यादा प्रधानता है या सत्व की या फिर तमस की, ठीक है। तो ये कैसे पता लगा सकते हैं, इसके लिए मैं आपको सामने एक चार्ट दिखा रही हूँ। इस चार्ट को आप अच्छे से देख लीजिए, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो यहाँ से आप पता लगा सकते हो कि आपके कुंडली में, ठीक है, किसकी प्रधानता है, राजसिक की, तामसिक या फिर सात्विक का। तो मान लीजिए अगर आप में तम तामसिक का ज़्यादा प्रधानता है तो आपको तामसिक देवता का, उग्र देवता का साधना करना चाहिए, तांत्रिक देवता का साधना करना चाहिए, जैसे काली, छिन्नमस्तिका, उग्रतारा, ठीक है। अगर आपके कुंडली में सात्विक गुण ज़्यादा है तो आपको सत्व यानी कि भगवान विष्णु, फिर हनुमान जी, ठीक है, इन सब की पूजा करनी चाहिए। गणपति जी भी उसी में आते हैं। फिर अगर आप में रजस की ज़्यादा प्रधानता है तो आप तो आप देवी सरस्वती, देवी कुष्मांडा, ठीक है, उन सब की पूजा कर सकते हैं। देखिए क्या होता है ना, हर जो देवी देवता होते हैं वो उनके अंदर में कुछ ना कुछ गुण निहित होता है। तो आप जिनकी पूजा करना चाह रहे हैं, आप पहले पता कीजिए उनका एलिमेंट क्या है, राजसिक है, सात्विक है या तामसिक है, और उसको आप अपनी कुंडली से मिला के देखिए। जो मैंने आपको पॉइंट्स बताए हैं वो आपके राजसिक है, तामसिक है या सात्विक है, उस हिसाब से आप उस देवता का चयन कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए आपके आपने जो जो पॉइंट्स लिखे हैं उसमें किसी एक की प्रधानता नहीं है, सबका करीब करीब सेम आ रहा है, ठीक है, तब उस समय पर आप क्या करेंगे। मान लीजिए दो आपका रजस आ गया, दो सत्व आ, आ गया और दो तम, तमस आ गया। उस कंडीशन में आप तमस को प्रधानता देंगे, मतलब तामसिक को पहले देंगे। तब आप देखेंगे तामसिक ही आपका इष्ट है, क्योंकि कलयुग में बोला जाता है तामसिक देवी देवता जल्दी प्रसन्न होते हैं, जल्दी जागृत होते हैं। चलिए ये तो मैंने काफ़ी लंबा बता दिया, इसको देखने में ढूँढने में मतलब सब नहीं देख पाएंगे, सब नहीं उतना समझ पाएंगे। तो एक शॉर्ट ट्रिक भी बता देती हूँ। अगर आप इतना नहीं जानना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, अपना लग्न नक्षत्र और अपना भृगु बिंदु का जो नक्षत्र है, आप देखिए ये जो नक्षत्र है इनका कैसा गुण है, या फिर इन नक्षत्र का प्रिसाइडिंग ईश्वर कौन है। हर नक्षत्र का एक देवता होता है, ठीक है। जैसे मेरा मूल नक्षत्र जो है वही मेरा लग्न नक्षत्र है और वही मेरा भृगु बिंदु है। तो मूल नक्षत्र का जो देवता है वो देवी महाकाली है और देवी नृत्य भी है, धूमावती भी है। तो मेरे लिए इनकी साधना काफ़ी सुगम हो गई, ठीक है। तो इस हिसाब से भी आप पता कर सकते हैं मात्र भृगु बिंदु और लग्न नक्षत्र से। तो आशा करती हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो आप लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब, शेयर कर सकते हैं। अगर इसमें भी अगर आपको कुछ चीज़ समझ ना आया हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर से रिप्लाई देने की कोशिश करूँगी। ओम काली।